नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। 10 जुलाई देवशयनी एकादशी, आज रात को चुपचाप यहाँ रख दें पाँच रुपए का सिक्का, पैसा इतना आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। दोस्तों, आषाढ़ मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को देवशयनी एकादशी कहते हैं। इस दिन भगवान श्री हरिविष्णु चार माह के लिए योग निद्रा में चले जाते हैं, इसलिए इस एकादशी को देवशयनी या हरशयनी के नाम से भी जाना जाता है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन से सभी शुभ और मांगलिक कार्यों पर रोक लग जाती है। इन चार माह को चतुर्मास कहा जाता है। निद्रा में जाने से पहले भगवान श्री हरिविष्णु प्रसन्न मुद्रा में होते हैं और इस समय अगर आप कुछ उपाय कर लें तो भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी कृपा आपके घर परिवार में बरसती है। इस समय भगवान विष्णु जी का पूजन करने से भगवान विष्णु जी अतिशीघ्र प्रसन्न होते हैं और माता लक्ष्मी जी भी प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। इसलिए हमारे शास्त्रों में देवशयनी एकादशी का विशेष महत्व बताया गया है। शास्त्रों के अनुसार देवशयनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी का पूजन करने से जीवन में चली आ रही बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाती है। कष्टों से छुटकारा तो मिलता ही है, साथ ही भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से मनचाहा वरदान भी प्राप्त होता है। दोस्तों, एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी की कृपा प्राप्त करने के लिए आपको इस पाँच रुपये के सिक्के का उपाय जरूर करना है। आज रात को आपको, यानी आज देवशयनी एकादशी है और आज रात को आपको पाँच रुपये का सिक्के का प्रयोग करना है, क्योंकि आज देवशयनी के साथ साथ आज सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग का निर्माण भी हो रहा है। अगर आप इस पाँच रुपये के सिक्के का यह प्रयोग उपाय करते हैं तो माता लक्ष्मी कृपा आपके घर में सदैव बनी रहेगी और पैसा इतना आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। दोस्तों, यह देवशयनी एकादशी तिथि 9 जुलाई से ही शुरू हो चुकी है शाम चार बजकर उनतालीस मिनट से, और यह आज 10 जुलाई को दोपहर दो बजकर तेरह मिनट पर समाप्त हो जाएगी। उदया तिथि की मान्यता के हिसाब से इस बार की यह देवशयनी एकादशी का व्रत आज 10 जुलाई दिन रविवार को रखा जाएगा और व्रत का पारण 11 जुलाई को किया जाएगा। व्रत पारण यानी कि व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त 11 जुलाई की सुबह पाँच बजकर इकतीस मिनट से सुबह आठ बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। दोस्तों, देवशयनी एकादशी का हमारे शास्त्रों में विशेष महत्व है। शास्त्रों के अनुसार देवशयनी एकादशी का व्रत करने वाले व्यक्ति के जीवन में सुख समृद्धि आती है। इस दिन अगर आप ये पाँच रुपये के सिक्के का प्रयोग कर लें तो जीवन से कष्ट मिट जाते हैं। दोस्तों, एकादशी पर करने वाला यह एक आसान और असरकारक आज हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं। अगर आप इस उपाय को कर लेते हैं तो घर में सुख समृद्धि बरसेगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। दोस्तों, उपाय को जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा अवश्य देखना चाहिए, क्योंकि जब पूरी वीडियो देखेंगे तभी आप इस उपाय को समझ पाएंगे। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लाइक कर दीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य कर दीजिएगा।
तो चलिए अब शुरुआत करते हैं, उपाय के बारे में बताते हैं कि आपको आज देवशयनी एकादशी के दिन आज रात को पाँच रुपये के सिक्के को किस प्रकार से उपाय या प्रयोग करना है, कैसे कहाँ पर रखना है। सबसे पहले तो देखिए, आप भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करें। शाम के समय भी आप एक दीपक जरूर जलाएं। दीपक जलाने के बाद उन्हें आरती करें, धूप दीप दिखाएं और विधिवत उनकी पूजा करें। रात्रि हो सके तो आज जागरण भी करें, क्योंकि एकादशी के दिन रात्रि जागरण करने से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी अतिशीघ्र प्रसन्न हो जाती हैं। दोस्तों, आज आपको क्या करना है, रात को जब आप दीपक जलाएंगे, दीपक जलाते समय एक पाँच रुपये का सिक्का ले लें। पाँच रुपये का सिक्का अपने दाहिने हाथ में ले ले और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी के चरणों के पास इस पाँच रुपये का सिक्के को अपनी मनोकामना बोलते हुए रख दें। फिर आप इस सिक्के को उठा लें और दीपक से आपको ग्यारह बार उल्टे बार के घुमा लेना है। फिर इस पाँच रुपये के सिक्के को ले जाकर अपने धन के स्थान पर तिजोरी पे, अलमारी पे रख देना है। चुपचाप रखना है, किसी से बोले ना, कोई रोके ना, कोई टोके ना। अगर आप यहाँ पाँच रुपये का सिक्का रखते हैं तो धन की कमी नहीं आएगी, पूरे साल धन आपके घर में बना रहेगा, धन के स्रोत बने रहेंगे। दोस्तों, एक उपाय और करें पाँच रुपये के सिक्के का। अगर आपको लगता है कि आपके घर में नेगेटिविटी ज़्यादा बढ़ गई है, आपको लगता है जैसे किसी ने कुछ किया करा दिया है, तो आपको क्या करना है, एक पाँच रुपये का सिक्का ले लें, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी के चरणों के पास रख दें और फिर आप क्या करें कि इस सिक्के को ले लें किसी पात्र में, कटोरी में, और इसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल लें और थोड़ा सा जल डाल लें, शुद्ध जल। फिर आप पूरे घर में छिड़काव करें, पूरे घर में इस जल को छिड़काव करें, बचे हुए जल को किसी पौधे में डाल दें और जो पाँच रुपये का सिक्का है इसे आप लेकर इसे क्या करें कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के आप चरणों के पास फिर से रख दें। फिर इस पाँच रुपये के सिक्के को आप ले जाकर अपने धन के स्थान पर रख दें तो आपके घर से निगेटिविटी दूर होगी, धन की कमी यानी दूर होगी। और साथ ही साथ आप अगर आप जैसे कि रात सोते हैं तो आप अपने रात सोने से पहले तकिए के नीचे भी पाँच रुपये का सिक्के को दबा दें और अगले दिन इसे आप किसी मंदिर में दान पेटी में डालकर चले आएँ, बाहर मत फेंकेगा, दान पेटी में डालकर चले आएँ, तो आपके घर में सदैव माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा बरसती है। दोस्तों, एकादशी के दिन आप सबसे इम्पोर्टेंट जो उपाय पाँच रुपये का सिक्के का है कि आपको सबसे पहले तो रात्र के समय करना है, यानी कि सोने से पहले आपको इस पाँच रुपये का सिक्के का उपाय कर लेना है। एक पाँच रुपये का सिक्का ले लें और अपनी मनोकामना बोलते हुए अपने नाम का पहला अक्षर इस सिक्के में आप लिख दें, चाहे हल्दी के सहारे ही लिख दें, और फिर आप इस पाँच रुपये के सिक्के को भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के चरणों के पास रख दें। फिर आप जब सोने जाएं तो इस पाँच रुपये के सिक्के को अपने तकिए के नीचे रख दें और अगले दिन सूर्योदय से पहले उठें और इस पाँच रुपये के सिक्के को आप तीन बार अपने सर से उल्टे बार के और ले जाकर किसी दान पेटी में डालकर चले आएँ। लेकिन किसी को देना नहीं है, ध्यान रखिएगा, ना ही कुछ खर्च करना है। दान पेटी में डालकर चले आएँ और वापस चले आए तो आपके घर से जितने भी नेगेटिविटी, बुरी शक्तियाँ हैं, किसी की नज़र, किसी ने किया कुछ करा दिया, वो सब दूर हो जाएगा।
तो पाँच रुपये के सिक्के का आप ये प्रयोग कर सकते हैं। और पाँच रुपये के सिक्के का सबसे महत्वपूर्ण जो उपाय है ये कि आप पाँच रुपये का सिक्का ले लें और आप अपनी मनोकामना बोलते हुए माता लक्ष्मी के चरणों के पास रख दें और फिर आप यानी कि जो दीपक आपने जलाया है, इस दीपक में पाँच रुपये का सिक्के को डाल दें और जब दीपक बुझ जाए तो पाँच रुपये का सिक्के को निकाल करके आपको चुपचाप ले जाकर अपनी अलमारी पे, तिजोरी पे, धन के स्थान पे रख देना है। पैसा इतना आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। चारों दिशाओं से पैसे आएँगे, धन के स्रोत बनेंगे। अगर नौकरी, बिज़नेस, व्यापार नहीं चल रहा, जैसे कि बिज़नेस व्यापार नहीं चल रहा तो बिज़नेस व्यापार जहाँ चलता, जहाँ पर आपका धन एक गल्ला है, बिज़नेस व्यापार वहाँ पर जाकर आप धन के स्थान पर रख दें। या नौकरी नहीं चल रही है तो इसे पर्स में भी रख लें तो सदैव आपको यानी तरक्की मिलेगी। कहीं पर भी जाएँगे तो मान सम्मान में वृद्धि होगी, हर क्षेत्र में आपको लाभ ज़रूर मिलेगा। तो इस तरह से आज देवशयनी एकादशी का दिन है। आज कई सारे शुभ संयोग बन रहे हैं। माता लक्ष्मी कृपा प्राप्त करने के लिए और तरक्की प्राप्त करने के लिए इस पाँच रुपये के सिक्के का प्रयोग जरूर करिएगा। इस पाँच रुपये के सिक्के के उपाय करने से आपके घर में सुख समृद्धि आएगी, घर से कष्टों से छुटकारा मिलेगा और चारों दिशाओं से आपको मान सम्मान यश की प्राप्ति होती नजर आएगी और जीवन में आपका, आपको लाभ भी देखने को मिलेगा। तो इस तरह से आप इस पाँच रुपये का सिक्के का प्रयोग आज देवशयनी एकादशी के दिन कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच इस वीडियो को आप शेयर करिएगा और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट ज़रूर करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।